हेलो गाइस, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jr college में, जो कि पार्ट है jrtutorials का। ओके, सो जैसा कि आपको पता है, in last lecture we have completed the AC circuit. Okay, वो चैप्टर हम लोग ने कंप्लीटली खत्म कर दिया था। उसके अंदर के हम लोग ने न्यूमेरिकल भी सॉल्व कर लिए थे, वो भी ऑलरेडी अपलोडेड कर दिए हैं। ओके, ऑलरेडी वो लेक्चर्स अवेलेबल है हमारे चैनल पे। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे your last chapter, that is your semiconductor devices. और मैंने तुमको बोला था कि अगर तुमको Semiconductor Devices पढ़ना है तो एटलीस्ट तुमको 11th का थोड़ा बहुत बेसिक्स पता होना चाहिए कि भाई what is सेमीकंडक्टर, कैसे पीएन जंक्शन बनता है, what is diode, okay, what is forward bias, what is reversed bias, ये सारी बेसिक तुमको पता होनी चाहिए। अगर तुमको ये बेसिक पता नहीं है तो कहीं ना कहीं तुमको ये टॉपिक समझने के लिए थोड़ा सा मुश्किल गिरेगा। ओके, तो अगर मुश्किल गिर रहा है तो हम लोग ने ऑलरेडी उसके ऊपर 11th standard में लेक्चर्स बनाए हुए हैं, वो आप लोग जाके विजिट कर सकते हो, देख सकते हो। ओके, और हम लोग थोड़ा सा बेसिक डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे। चलो, तो let us start with the topic. थोड़ा सा बेसिक बता देता हूं तुमको। तो अगर हम देखने जाए तो सेमीकंडक्टर में हम लोग ने देखा था कि भाई जनरली हमारे पास दो सेमीकंडक्टर होते हैं। सेमीकंडक्टर मतलब क्या कि भाई ऐसा मटेरियल, ऐसा एलिमेंट जो ना ही प्योरली कंडक्टर है और ना ही नॉन कंडक्टिंग है, प्योरली नॉन कंडक्टिंग है, वो उनके दोनों के बीच का है। जैसे सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, गैलीलियम हो गया। ओके, ये जितने भी ये हैं, ये क्या गैलियम हो गए, जितने भी मतलब एलिमेंट है वो सारे के सारे क्या है, सेमीकंडक्टर है। आर्सेनिक है उसमें एक, तो ये सारे सेमीकंडक्टर हैं। तो दो तरह के सेमीकंडक्टर हमारे पास थे, अगर तुमको याद होगा तो। एक हमारे पास होता था इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक होता था हमारे पास extrinsic semiconductor, extrinsic semiconductor. Okay, तो ये कैसा होता था, ये होता था प्योर, तो इसका हमारे पास कोई काम नहीं था भाई, हम इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहीं पे यूज नहीं करते थे, हम यूज करते थे एक्सट्रिंसिक। क्यों? क्योंकि ये होता था डोप्ड। डोप्ड मतलब भाई ये मिक्स्ड होता था। ओके, किसी और एलिमेंट के साथ मिक्स्ड होता था टू इंक्रीज इट्स कंडक्टिविटी, थोड़ी सी इसकी कंडक्टिविटी, थोड़ी सी इसको इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव या इलेक्ट्रॉन नेगेटिव बनाने की कोशिश करते थे। तो इसलिए हम लोग ने इसमें दो टाइप देखा था, that is one is your P type और another one is your N type. P type बोले तो पॉजिटिव, मतलब इसमें नंबर ऑफ होल्स क्या होते थे, ज्यादा होते थे। इसके अंदर क्या करते थे हम लोग, ट्राइवैलेंट ऐड करते थे। क्या ऐड करते थे, ट्राइवैलेंट, मतलब हम लोग सेमीकंडक्टर के साथ ट्राइवैलेंट एलिमेंट ऐड करते थे, अगर तुमको याद होगा तो। ओके, और इसके अंदर ये पेंटावैलेंट है, यहां पे पेंटावैलेंट ऐड करते थे हम लोग। तो सेमीकंडक्टर के साथ हम लोग सेमीकंडक्टर के साथ हम लोग पेंटावैलेंट ऐड करते थे। ओके, सो यहां पे भाई ट्राइवैलेंट ऐड करते थे, हमको पता था सेमीकंडक्टर की वैलेंसी चार होती है, तो तीन तो पेयर हो जाते थे बट एक एक्स्ट्रा बचता था यहां पे, तो यहां पे एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता था वो एक्स्ट्रा पे, मतलब यहां पे नंबर ऑफ होल ज्यादा होते थे। याद रखना यहां पे नंबर ऑफ होल ज्यादा होते थे as compare to number of electron. और यहां पे पेंटा मतलब पांच हम लोग एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन उसको देते थे, तो उसमें से चार तो पेयर हो जाता था सिलिकॉन के साथ, बट एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन बचता था यहाँ पे, मतलब यहाँ पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं नंबर ऑफ होल से। ओके, ये सारी बेसिक चीजें हैं जो ऑलरेडी तुम लोग ने डिस्कस की है, ऑलरेडी डीप में हम लोग ने इलेवेंथ में ही डिस्कस कर लिया है। यहाँ पे हम खाली ऊपर ऊपर से बात करने आ रहे हैं। तो P और N को हम लोग ने कंबाइन किया था, P और N को कंबाइन करके हम लोग ने क्या बनाया था, P और N को हम लोग ने कंबाइन करके एक PN जंक्शन डायोड बनाया था। क्या बनाया था? PN जंक्शन डायोड बनाया था, अगर तुमको याद होगा तो। पीएन जंक्शन डायोड बनाया था। This is nothing but your PN junction diode, ये उसका सिंबल था पीएन जंक्शन डायोड का। ये डायोड का सिंबल है बेसिकली, ये तुम्हारा पी एंड होता है और ये तुम्हारा एन होता है। ओके, यहाँ पे अब अगर मेरे को पीएन जंक्शन डायोड को चलाना है तो उसका दो तरीका था, अगर तुमको याद होगा, एक था रिवर्स बायस्ड और एक था फॉरवर्ड बायस्ड। ओके, तो इसको हम लोग को यूज करने का दो तरीका है, एक तो हम लोग इसको फॉरवर्ड बायस की तरह यूज कर सकते थे और एक हम लोग इसको रिवर्स बायस्ड यूज कर सकते हैं। रिवर्स्ड बायस्ड, बायस्ड का स्पेलिंग देख लेना शायद तक अगर गलत हो तो, बायस्ड। ओके, तो हम लोग उसको फॉरवर्ड बायस यूज कर सकते थे और as well as reverse bias use कर सकते थे। फॉरवर्ड बायस किस तरह यूज कर सकते थे, हम लोग ने याद किया था, कैसे याद किया था, पी टू पी। कैसे याद करना है फॉरवर्ड बायस में, पी टू पी मतलब पॉजिटिव टू पी कनेक्शन। तो जो भी तुम्हारा बैटरी रहेगा, जो भी तुम्हारा सोर्स रहेगा, उसका पॉजिटिव टर्मिनल डायोड के पी एंड से कनेक्टेड रहेगा और जो भी तुम्हारा नेगेटिव का टर्मिनल रहेगा वो डायोड के एन साइड से कनेक्टेड रहेगा। इसको हम लोग बोले थे, इस कनेक्शन को हम लोग बोले थे, क्या बोले थे, फॉरवर्ड बायस। यहां फॉरवर्ड बायस में क्या होता है भाई, फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो होता है यहाँ पे, मतलब यहाँ पे तुमको मिली एम्पियर का करंट देखने मिलता है। अगर तुम देखने जाओ तो यहाँ पे तुमको मिली एम्पियर का करंट देखने मिलेगा।
Okay, reverse bias में क्या होता है? रिवर्स बायस में उल्टा होता है। रिवर्स बायस में तुम्हारा जो पी होता है वो नेगेटिव साइड से अटैच होता है और जो एन होता है वो पॉजिटिव साइड से अटैच होता है। ओके, तो यहां पे उल्टा होता है, मतलब यहां पे जनरली तुमको करंट देखने नहीं मिलता। ओके, यहां पे करंट फ्लो नहीं होता, याद रखना। और यहां पे करंट फ्लो होता है, यहां पे जो करंट फ्लो होता है वो मिली एम्पियर में होता है। यहां थोड़ा बहुत करंट फ्लो होता है because of minority charge carrier. Okay, यहां पे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से थोड़ा बहुत करंट फ्लो होता है। बाकी अगर हम लोग देखने जाएं तो रिवर्स बायस में करंट फ्लो नहीं होता और फॉरवर्ड बायस में क्या होता है, करंट फ्लो होता है। बट फिर भी हम लोग बहुत जगह रिवर्स बायस यूज करते हैं। क्यों इस्तेमाल करते हैं? Because of भाई उसका ब्रेकडाउन वोल्टेज की वजह से। ओके, उसका ब्रेकडाउन वोल्टेज का एक एप्लीकेशन है, वो हम लोग डिस्कस करेंगे जब हम लोग जेनर डायोड पढ़ेंगे, तो वहां पे हम लोग इसका डिस्कस करेंगे कि भाई इसका एक एप्लीकेशन है जहां पे इसके ब्रेकडाउन वोल्टेज पे हम लोग आ, क्या करते हैं, इसको यूज करते हैं, एज अ रिवर्स बायस को भी इस्तेमाल किया जाता है। बट जनरली हम लोग क्या यूज करते हैं, हम लोग फॉरवर्ड बायस यूज करते हैं। ओके, क्लियर बात में आ गया? तो जनरली तुमको क्या याद रखना है भाई, फॉरवर्ड बायस में करंट फ्लो होगा, करंट विल फ्लो, और मान लो कि रिवर्स बायस में current does not flow. Okay, current does not flow. Forward bias में करंट विल फ्लो और रिवर्स बायस में करंट विल नॉट फ्लो. ये बेसिक चीजें हैं, इतना समझ लो तुम लोग। ओके, क्लियर बात में आ गया? So these are the basic things जो तुमको पढ़ना है। ओके, तो एक बार क्या करना, 11th स्टैंडर्ड का जो भी तुमने Semiconductor पढ़ा है उसको एक बार बेहतरीन तरीके से रिवाइज कर लेना, तो तुमको ये जो चैप्टर है वो बहुत अच्छे से समझ में आएगा, which is nothing but a semiconductor devices. यहाँ पे हम लोग सारे डिवाइसेस के बारे में बात करेंगे भाई, what is LED, what is photodiode, क्या होता है तुम्हारा आ, क्या ये बोलते हैं ना इसको एनपीएन ट्रांजिस्टर। ओके, ये सारा चीज हम लोग लॉजिक गेट, ये सारा चीज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। Okay, so let us start. सबसे पहला चीज हम लोग देखेंगे that is your rectifier. Okay, सबसे पहले चीज की बात करें तो it is a block diagram of rectifier. अब व्हाट इज रेक्टिफायर? भाई रेक्टिफायर एक बहुत इंपॉर्टेंट डिवाइस है पूरे इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज में। एंड ये क्या इंपॉर्टेंट है भाई, इसका इंपॉर्टेंस क्या है? इसका इंपॉर्टेंस ये है कि रेक्टिफायर क्या करता है, तुम्हारा जो भी एसी सप्लाई है उस एसी सप्लाई को कन्वर्ट करता है डीसी सप्लाई में। ओके, कारण यह है कि अगर मान लो मैंने किसी भी अप्लायंस को डायरेक्टली एसी सप्लाई में कनेक्ट कर लिया तो एसी सप्लाई की जो वैल्यूज होती है वो जनरली अल्टरनेटिंग होती है, मतलब भाई पॉजिटिव और बाद में नेगेटिव। तो जब वो पॉजिटिव नेगेटिव रहेगी तो यहां पे देखो फ्लक्चुएटिंग वैल्यू है, फ्लक्चुएटिंग वैल्यू है और साथ में अपना वो साइकिल भी चेंज कर रही है, और बीच में देखो वहां पे जीरो भी हो रहा है कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए उसका वैल्यू जीरो भी हो रहा है। मतलब अगर मैंने डायरेक्टली टीवी को कनेक्ट कर दिया एसी सोर्स से तो भाई टीवी चलेगा ही नहीं, और चलेगा भी तो बंद चालू बंद चालू बंद चालू ऐसे चलेगा। ओके, और उससे उसका लाइफ ऑब्वियसली बात है कि खराब हो जाएगा। तो जनरली हम लोग क्या यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं rectifier. And what is rectifier?
It is a device, it is a device which convert, which convert, which convert AC source और AC supply to DC source और सप्लाई, ओके, और AC voltage to DC voltage, ऐसा भी लिख सकते हो तुम लोग अगर चाहिए तो, AC voltage to DC voltage. Clear बात समझ आ गया? तो एक तरह का ये डिवाइस है जो क्या करता है, जो एसी वोल्टेज को कन्वर्ट करता है, किसमें कन्वर्ट करता है, डीसी वोल्टेज में कन्वर्ट करता है। ओके, तो यहां पे तुम्हारे सामने एक ब्लॉक डायग्राम है, किसका, रेक्टिफायर का ब्लॉक डायग्राम है। देखो इसके अंदर क्या क्या है। तो यहां पे सबसे पहले हमारे पास एसी मेन सोर्स सप्लाई, जहां पे हमारे मीटर से पावर आता है, हमारे मीटर से कितना पावर आता है, जैसे कि मैंने तुमको बताया भाई 230 240 वोल्ट और 50 हर्ट्ज हम लोग यूज करते हैं। ओके, हर्ट्ज सही है, तो हम लोग 240 230 वोल्ट यूज करते हैं और 50 हर्ट्ज इस्तेमाल करते हैं। वहां से फिर अगर मान लो कोई डिवाइस पे मैं यूज कर रहा हूं तो वहां पे हम लोग ट्रांसफार्मर लगाते हैं। क्यों ट्रांसफार्मर लगाते हैं? Because हर एक डिवाइस के लिए जो वोल्टेज रिक्वायरमेंट होता है वो अलग अलग होता है। भाई कोई डिवाइस होता है वो थर्टी वोल्ट पे काम कर रहा है, कोई टेन वोल्ट पे काम कर रहा है, कोई पांच वोल्ट पे काम कर रहा है, कोई 240 वोल्ट पे काम कर रहा है, जैसा है उसके हिसाब से हम लोग यहाँ पे ट्रांसफार्मर लगाते हैं। अब ट्रांसफार्मर क्या कर रहा है, पोटेंशियल को सिर्फ कम ज्यादा कर रहा है और कोई रोल नहीं है ट्रांसफार्मर का। ट्रांसफार्मर तुमको कहीं पे भी एसी टू डीसी कन्वर्ट करके नहीं देगा, ये सिर्फ वोल्टेज रेगुलेट मतलब ये करके देगा तुमको, स्टेप अप या स्टेप डाउन करके देगा। मतलब यहां पे अगर हम लोग देखने जाएं तो मेरा जो इनपुट ये है, क्या बोलते हैं, वेव है, ये देखो input wave, this is nothing but your AC, ये तुम्हारा एसी है, दिख रहा है यहाँ पे तुम्हारा एसी है। अब ट्रांसफार्मर में जाने के बाद भी तुमको वो एसी ही मिलेगा, this is nothing but AC. हाँ, बस हो सकता है कि वोल्टेज कम ज्यादा हुआ हो, या अगर जैसा तुम्हारा रिक्वायरमेंट है कम करना है तो कम स्टेप डाउन लगा दो, ज्यादा करना है तो स्टेप अप लगा दो। तो यहां पे तुमको एसी मिल गया सेम। अब यहां पे हम लोग ने लगाया डायोड, क्या लगाया, diode, diode rectifier. Diode rectifier मतलब भाई रेक्टिफायर का काम क्या है, रेक्टिफायर का काम है कि भाई वो कन्वर्ट करेगा किसको, एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज में। मतलब यहां पे जो पॉजिटिव साइकिल था वो पॉजिटिव साइकिल तो पॉजिटिव रहा, बट जो नेगेटिव साइकिल है वो भी पॉजिटिव हो गया। ओके, मतलब यहां पे हम लोग ने यूज किया है फुल वेव रेक्टिफायर। ओके, क्या होता है फुल वेव रेक्टिफायर, क्या होता है हाफ वेव रेक्टिफायर, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। बट यहां पे देखो भाई, यहां पे डीसी मिल गया हमको, this is the DC current. Okay, this is the DC current, ये तुम्हारा डीसी वोल्टेज है। बट प्रॉब्लम यह है कि ये जो डीसी वोल्टेज है ये कहीं ना कहीं फ्लक्चुएटिंग है, इसका वैल्यू अभी भी कहीं ना कहीं चेंज हो रहा है। देखो जरा, यहां पे कुछ अलग वैल्यू है, यहां पे कुछ अलग वैल्यू है, यहां पे कुछ अलग वैल्यू, यहां पे कुछ अलग वैल्यू है, ऐसे इसके वैल्यू अभी भी चेंज हो रहे हैं। तो अगर वैल्यू अभी भी इसके चेंज हो रहे हैं, इसका मतलब ये है कि इसको हम लोग अभी भी यूज नहीं कर सकते, तो हम लोग इसको पास कराते हैं कहां से, फिल्टर सर्किट से। Okay, this is nothing but a filter circuit, it is nothing but a capacitor circuit, एक तरह का वो कैपेसिटर सर्किट है, तो उसको हम लोग फिल्टर सर्किट से पास कराते हैं। और जब हम लोग फिल्टर सर्किट से पास कराते हैं तो ये जो आ, तुम ये देख रहे हो ना, आ, क्या बोलते हैं उसका फ्लक्चुएटिंग वैल्यू देख रहे हो, वो फ्लक्चुएटिंग वैल्यू कहीं ना कहीं कम हो जाता है। ओके, एकदम मिनिमाइज तो नहीं बोल सकता मैं, एकदम मिनिमाइज तो नहीं होता, हाँ, बट जो फ्लक्चुएटिंग वैल्यू है वो बहुत कम हो जाता है। यहां पे अगर तुम लोग देखोगे तो यहां पे तुमको ज्यादा फ्लक्चुएशन देखने नहीं मिलेगा, मतलब यहां पे तुम्हारा जो फ्लक्चुएशन रहेगा वो बहुत कम फ्लक्चुएशन रहेगा, ऐसा रहेगा। ओके, तो यहां पे तुमको बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशन मिल रहा था, यहां पे तुमको बहुत कम फ्लक्चुएशन मिलेगा। तो अब ये फ्लक्चुएशन को भी ठीक करने के लिए हम लोग इसको पास कराते हैं कहां से, वोल्टेज रेगुलेटर से। ओके, तो यहां पे हम लोग इसको वोल्टेज रेगुलेटर से पास कराते हैं, और जब हम लोग इसको वोल्टेज रेगुलेटर से पास कराते हैं तो यहां पे मेरे को एक स्टेडी वोल्टेज मिलता है। This is nothing but a steady voltage. और फिर हम लोग इसको क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं कहीं पे भी, अगर मेरे को टीवी चलाना है, मेरे को मोबाइल चार्ज करना, जो भी करना है एक्स वाई जेड, तो हम लोग ये वाला वैल्यू यूज करते हैं। Okay, so this is your steady voltage. भाई यहाँ पे एसी था, एसी हम लोग ने ट्रांसफार्मर को दिया, ट्रांसफार्मर भी हमको एसी देगा, बस स्टेप अप करके देगा या फिर स्टेप डाउन करके देगा। फिर हम लोगों ने डायोड रेक्टिफायर लगाया, भाई फुल वेव डायोड रेक्टिफायर है तो इसलिए तुम्हारा पॉजिटिव का तो पॉजिटिव होगा, जो नेगेटिव है उसका भी पॉजिटिव हो जाएगा। कैसे होगा हम लोग देखने वाले हैं ये चीज। फिर यहाँ पे जो वैल्यू है वो अभी भी फ्लक्चुएटिंग है, उसके लिए हम लोग ने एक फिल्टर सर्किट लगाया। तो यहाँ पे फिल्टर सर्किट जैसी लगाया तो ये जो वैल्यू फ्लक्चुएटेड हो रहा था उसका जो फ्लक्चुएशन है वो थोड़ा सा कम हो गया, इसको हम लोग रिपल बोलते हैं। ओके, जो रिपल्स है वो थोड़े से कम हो गए, तो हम लोग डिस्कस करेंगे भाई what is ripple factor. Okay, फिर हम लोग ने देखा कि भाई अभी भी हल्का हल्का कहीं ना उसके अंदर फ्लक्चुएशन है, तो हम लोग ने उसको वोल्टेज रेगुलेटर से पास कराया। जैसे वोल्टेज रेगुलेटर से पास कराया भाई उसका जो वोल्टेज है that become stable, और हम उसको जहां पे यूज करना चाहें, जहां पे उस इलेक्ट्रिसिटी का काम करना चाहें, हम काम कर सकते हैं। क्लियर बात में आ गई। This is the block diagram. तो कभी कभी आ जाता है भाई ड्रॉ द ब्लॉक डायग्राम, तो ये तुम्हारा ब्लॉक डायग्राम है। ओके, क्लियर। अब एक एक करके सारे कंपोनेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये जो कंपोनेंट है ट्रांसफार्मर, ये हम लोग ने ऑलरेडी इसके पहले वाले चैप्टर में हम लोग ने बेहतरीन तरीके से ट्रांसफार्मर डिस्कस कर लिया है, अगर तुमको पता होगा इसके पहले वाले चैप्टर में हम लोग ने ट्रांसफार्मर डिस्कस कर लिया। अगर अभी तक नहीं देखा है तो जाओ, ऑलरेडी लेक्चर अपलोडेड है, वहां पे जाओ, एसी चैप्टर मेरे ख्याल से चौथा या पांचवा लेक्चर है, उसके अंदर हम लोग ने डिस्कस किया है। ओके, क्लियर, बात में आ गई। चलो तो let us start with a rectifier. तो जनरली दो तरह के तुमको रेक्टिफायर देखने मिलेंगे, एक रेक्टिफायर तुमको आ, देखने मिलेगा that is a half wave rectifier, और एक रेक्टिफायर तुमको देखने मिलेगा that will be a full wave rectifier. Why it is called as half wave rectifier, why it is called as full wave rectifier, वो भी हम लोग यहां पे डिस्कस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे एक सर्किट डायग्राम बनाया हुआ है, this is the half wave of circuit diagram. तो यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो भाई एसी सप्लाई है, this is the AC supply. AC supply को हम लोग ने कनेक्ट किया है किसके साथ, ट्रांसफार्मर के साथ। क्यों कनेक्ट किया है, टू स्टेप डाउन और स्टेप अप, जैसा हमारा रिक्वायरमेंट रहे। और उसके बाद हम लोग ने यहाँ पे कनेक्ट किया एक डायोड। क्या कनेक्ट किया है, डायोड कनेक्ट किया, ओके। और उस डायोड से हम लोग ने फिर एक क्या कनेक्ट कर दिया, हमारा लोड रेजिस्टेंस। मतलब लोड रेजिस्टेंस मतलब जो भी अप्लायंस हमको लगाना है, जो भी अप्लायंस हमको यूज करना है, जो भी अप्लायंस हमको चलाना है, वहां पे हम लोग ने लगा दिया वो वाला appliance, that is called as load resistance, okay. और वापस लाके उसको कनेक्ट कर दिया ट्रांसफार्मर में, सर्किट कंप्लीट हो गया। अब कहानी कैसे होती है देखो, समझने की कोशिश करो। रेक्टिफायर क्या करता है हमको पता है भाई, एसी से डीसी कन्वर्ट करता है, बट कैसे कन्वर्ट करता है वो चीज समझो। तो यहाँ पे एक बहुत छोटा सा रोल है, मतलब एक्चुअली देखना है तो एकदम मेन कंपोनेंट है, that is diode, but बहुत इजीली डायोड कन्वर्ट कर देता है। कैसे कन्वर्ट करता है देखो जरा। तो यहाँ पे हम लोग ने इनपुट और आउटपुट वोल्टेज बनाया हुआ है, इससे हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो अगर हम लोग देखने जाए, मान लो for first half cycle, for first half cycle, ये जो हाफ साइकिल है, फॉर फर्स्ट हाफ साइकिल, यहां पे मैं बोल सकता हूं for first half positive cycle, for first half positive cycle, for first half positive cycle. देखो ये पॉजिटिव साइकिल है, तो पॉजिटिव साइकिल है मतलब कहीं ना कहीं ये टर्मिनल पॉजिटिव बन जाएगा। और अगर एक टर्मिनल पॉजिटिव बन गया, पॉजिटिव मतलब हाई वोल्टेज, याद रखना, ओके, पॉजिटिव का मतलब यहां पे हाई पोटेंशियल है। तो अगर एक हाई पोटेंशियल बन गया तो दूसरा वाला बट ऑब्वियस है लो पोटेंशियल बन जाएगा, that is negative, हाँ या ना। अब अगर ये हाई पोटेंशियल है तो ये वाला टर्मिनल भी हाई पोटेंशियल बनेगा और ये वाला टर्मिनल भी लो पोटेंशियल बनेगा, बराबर। तो यहां पे अगर हम ध्यान दें तो ये होता है मेरा पी साइड और ये होता है मेरा एन साइड। अब जरा ध्यान से देखो, पॉजिटिव किसके साथ अटैच है, पी के साथ अटैच है, और नेगेटिव, नेगेटिव किसके साथ अटैच है, एन के साथ अटैच है, देख रहे हो, दिख रहा है। तो अगर पॉजिटिव पी के साथ अटैच है, नेगेटिव एन के साथ अटैच है, तो डायोड, ये जो डायोड है, ये डायोड किसकी तरह बिहेव करेगा, this diode start behaving as a forward bias. और फॉरवर्ड बायस में क्या होता है, करंट फ्लो होता है, मतलब it allow the flow of current, वो फ्लो ऑफ करंट को क्या करेगा, अलाउ करेगा। तो हम लोग बोल सकते हैं for first half cycle, for first half positive cycle, the diode, the diode, the diode behaves as, behaves as forward bias, forward bias. So it allow the flow of current, it allow the flow, flow of current, आया ना।
बराबर। और यहां पे मेरे को भाई इसका जो, अ, इनपुट का जो आउटपुट है वो मेरे को यहां पे मिलेगा, यहां पे मेरे को आउटपुट मिल गया, बराबर, यहां पे मेरे को आउटपुट मिल गया। अब let us discuss कि भाई अगला हाफ साइकिल आया, नेक्स्ट नेगेटिव हाफ साइकिल। तो नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए क्या हो जाएगा, नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए यही चीज उल्टी हो जाएगी भाई, this become your negative terminal, ये तुम्हारा नेगेटिव टर्मिनल हो जाएगा। नेगेटिव टर्मिनल मतलब जाहिर सी बात है this become low voltage and this become high voltage. तो अगर ये लो वोल्टेज हो गया तो ये वाला भी लो वोल्टेज हो जाएगा, तो this become a low voltage, मतलब ये भी तुम्हारा नेगेटिव हो जाएगा। और ये हाई वोल्टेज है तो ये भी हाई वोल्टेज हो जाएगा, मतलब ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो अब ध्यान से देखो भाई, अब P के साथ क्या चिपक गया, P के साथ क्या कनेक्ट है, P के साथ नेगेटिव कनेक्ट है, और N के साथ क्या कनेक्ट है, N के साथ पॉजिटिव कनेक्ट है। तो जब P के साथ नेगेटिव कनेक्ट होता है और N के साथ पॉजिटिव कनेक्ट होता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं रिवर्स्ड बायस। और रिवर्स्ड बायस में जनरली करंट फ्लो नहीं होता। तो तुम यहां पे देख सकते हो भाई, for negative half cycle, negative half cycle में यहां पे करंट फ्लो नहीं मिलेगा तुमको, मतलब यहां पे कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, मतलब यहां पे तुमको जो आउटपुट मिलेगा that will be a zero output. Clear बात समझ आ गई? तो हम लोग यहां पे बोल सकते हैं for next half negative cycle, next वाला नेगेटिव साइकिल है ना, negative cycle, for next half negative cycle the diode, diode किसकी तरह बिहेव करेगा, the diode behaves as, behaves as reversed bias. हाँ या ना, किसकी तरह काम करेगा, रिवर्स्ड बायस्ड। अब वो रिवर्स्ड बायस की तरह काम करेगा, तो for, uh, next half negative cycle diode behaves as a reverse bias. अब रिवर्स बायस है मतलब वो क्या करेगा, वो अपने अंदर से करंट को फ्लो करना अलाउ नहीं करेगा, क्योंकि हमको पता है भाई रिवर्स बायस में से करंट फ्लो नहीं होता है। So it does not, it does not, it does not allow the flow of current. हाँ या ना, it does not allow the flow of current, it does not allow the flow of current. Clear, yes or no? For the next half cycle, the negative cycle, for next half negative cycle, the diode behaves as a reverse bias, so it does not allow the flow of current and the current will not flow. Current will not flow तो मतलब यहां पे मेरे को आउटपुट मिलेगा ही नहीं, मतलब यहां पे देखो आउटपुट जीरो आ रहा है। क्लियर बात समझ में आ गया? इसलिए ग्राफ मैंने साथ में बनाया क्योंकि तुमको समझ में आई ये चीज। यस और नो? ओके। अब नेक्स्ट अगेन अगर हम लोग देखने जाए तो फिर अगेन नेक्स्ट पॉजिटिव साइकिल आएगा। अब जैसे ही वापस पॉजिटिव साइकिल आएगा the story will repeat itself, yes और नो। अब ये क्या हो जाएगा, this become a positive terminal and this become a positive terminal. ये वाला क्या हो जाएगा, this become a negative terminal, this become a negative terminal. तो अगेन भाई this act as a positive और P to P connected है तो पॉजिटिव है और N negative से कनेक्टेड है, मतलब this act as a फॉरवर्ड बायस। और फॉरवर्ड बायस में क्या होगा? करंट फ्लो होगा। मतलब देखो यहाँ पे वापस भाई for positive cycle you will get the output, यहाँ पे तुमको आउटपुट मिलेगा। ओके, तो वही सेम साइकिल क्या होगा? रिपीट होगा। वही सेम साइकिल क्या होगा? रिपीट होगा। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि for, for every, for every positive cycle, for every positive cycle we will get, we will get an output, an output. Okay, for every positive cycle we will get an output. That's why, that's why, या फिर हम लोग ऐसा बोल सकते हैं, so it is called as, so it is called as half wave rectifier, क्योंकि हर हाफ साइकिल में ही इसको, हाफ पॉजिटिव साइकिल में ही इसको आउटपुट मिल रहा है, बराबर। नेगेटिव में इसको आउटपुट नहीं मिलेगा, तो सिंस नेगेटिव में इसको आउटपुट नहीं मिलेगा तो जाहिर सी बात है नेगेटिव में इसको आउटपुट नहीं मिल रहा, मतलब वहां पे कोई फ्लो ऑफ करंट नहीं हो रहा, तो कोई फ्लो ऑफ करंट नहीं हो रहा है तो उसको हाफ वेव रेक्टिफायर बोलते हैं। Okay, so it is called as half wave rectifier. Clear, बात समझ में आ गया एवरीवन? हाँ या ना? हाफ वेव रेक्टिफायर समझ में आया भाई कैसे काम करेगा हाफ वेव रेक्टिफायर? भाई हर पॉजिटिव साइकिल में तुमको क्या मिलेगा? आउटपुट मिलेगा। क्यों? क्योंकि हम लोग ने यहाँ पे एक ही डायोड इस्तेमाल किया है। ओके, फुल वेव रेक्टिफायर में कमाल क्या होता है? फुल वेव रेक्टिफायर में हम लोग दो डायोड इस्तेमाल कर लेते हैं, तो वहां पे नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों के लिए हमको आउटपुट मिलता है, इसलिए उसको फुल वेव रेक्टिफायर बोला जाता है। क्लियर बात समझ में आ रही है, यस और नो? चलो next is full wave rectifier. Okay, अब अगर हम लोग फुल वेव रेक्टिफायर में ध्यान दें तो फुल वेव रेक्टिफायर में तुम लोग देख सकते हो कि भाई यहाँ पे हम लोग ने दो डायोड इस्तेमाल किया है। One diode is diode D1 and another diode is diode D2। और यहाँ पे अगर हम लोग देखने जाए तो यहाँ पे हम लोग जो ट्रांसफार्मर यूज करते हैं वो सेंटर टेप ट्रांसफार्मर यूज करते हैं। सेंटर टेप ट्रांसफार्मर मतलब उसको तीन टर्मिनल होता है, एक, दो और तीन। और जो हम लोग आरएल लगा रहे हैं, जो हमारा आउटपुट लगा रहे हैं, जो लोड रेजिस्टेंस लगा रहे हैं, वो इन दोनों के कॉमन कनेक्शन पे लगा रहे हैं। और यहां से फिर एक कनेक्शन किसको दे रहे हैं? ट्रांसफार्मर को दे रहे हैं, to make the circuit complete, to make the circuit complete. Okay, अब हाँ, फुल वेव रेक्टिफायर में क्या होता है भाई? फुल वेव रेक्टिफायर में एकदम मस्त चीज है, यहाँ पे दो डायोड इस्तेमाल है। ओके, अब क्या होता है देखो जरा, वही सेम चीज देखते हैं। तो मान लो फॉर पॉजिटिव साइकिल, ओके, पहला पॉजिटिव साइकिल है, हाफ पॉजिटिव साइकिल है, तो ये पॉजिटिव साइकिल है बराबर।
अब अगर ये पॉजिटिव साइकिल है तो मुझे पता है for positive cycle this terminal become positive, हाँ या ना? For positive cycle this terminal become positive and this terminal become negative. Again positive और नेगेटिव का मतलब high voltage and low voltage, okay. तो एक टर्मिनल हाई वोल्टेज बन गया, एक टर्मिनल लो वोल्टेज बन गया, बराबर। तो अगर ये हाई वोल्टेज है और ये लो वोल्टेज है तो यहां पे भी ये भी हाई वोल्टेज हो जाएगा, ये भी लो वोल्टेज हो जाएगा, बराबर। अब ये हाई वोल्टेज हो गया, मुझे पता है भाई ये पी है, ये एन है, ये पी है, ये एन है। तो यहां पे देखो ये वाला जो पी है वो पॉजिटिव से कनेक्टेड है, ये वाला जो पी है वो नेगेटिव से कनेक्टेड है, मतलब कहीं ना कहीं ये जो बन जाएगा वो क्या बन जाएगा, फॉरवर्ड बायस बन जाएगा, और ये क्या बन जाएगा, रिवर्स बायस बन जाएगा। तो अगर ये फॉरवर्ड बायस बन गया और ये रिवर्स बायस बन गया तो भाई यहां से करंट फ्लो होगा, हाँ या ना, ऐसे ये वाले पाथ पे, मतलब the path will be A P Q R C, बराबर। और मान लो फॉर नेगेटिव साइकिल, भाई ये मान लो ये नेगेटिव साइकिल है, तो अगर नेगेटिव साइकिल है तो नेगेटिव साइकिल में क्या होगा, नेगेटिव साइकिल में दिस टर्मिनल बिकम नेगेटिव, हाँ या ना, ये नेगेटिव बन जाएगा, and this terminal become positive. अब ये पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव बन गया, और ये नेगेटिव है तो ये भी नेगेटिव बन गया, बराबर। अब ये नेगेटिव बन गया मतलब ये P negative से अटैच है, मतलब D1 क्या बन गया, D1 बन गया रिवर्स बायस, और ये पॉजिटिव से अटैच है मतलब D2 क्या बन गया, रिवर्स फॉरवर्ड बायस। मतलब अब D1 में से करंट फ्लो नहीं होगा बट D2 में से करंट फ्लो होगा, जो सेकंड वाला डायोड है उसमें से करंट फ्लो होगा। तो अब जो पाथ होगा करंट का वो कहां से कहां होगा, B P Q R C, मतलब ऐसे करंट फ्लो होगा। मतलब यहां पे नेगेटिव साइकिल के लिए भी भाई मेरे को करंट मिलेगा, बट किसमें से मिलेगा, दूसरे डायोड में से मिलेगा। तो इसलिए यहां पे D1 लिखा हुआ है और यहां पे D2 लिखा हुआ है। बात समझ आ रही है, यस और नो? यहां पे D1 क्यों लिखा है, क्योंकि पहले डायोड की वजह से आउटपुट मिल रहा है, और यहां पे आउटपुट जो मिल रहा है वो दूसरे डायोड की वजह से मिल रहा है, तो यहां पे D2 लिखा है, ओके। मतलब यहां पे मेरे को हर एक साइकिल में मेरे को आउटपुट मिलेगा। भाई D1 forward behave करेगा, D2 reverse behave करेगा, फिर नेक्स्ट साइकिल के लिए D2 forward behave करेगा और D1 क्या करेगा, रिवर्स बिहेव करेगा। मेरे को हर एक अल्टरनेट साइकिल के लिए आउटपुट तो मेरे को मिलेगा ही मिलेगा, बराबर। इसलिए इसको बोला जाता है फुल वेव रेक्टिफायर। इसको इसलिए क्या बोला जाता है, फुल वेव रेक्टिफायर। क्लियर बात समझ आ रही कि नहीं समझ में आ रही है? भाई रिलेट करो हाफ वेव और फुल वेव से, तुमको इजीली समझ में आ जाएगा ये चीज, ओके। चलो सो थोड़ा सा डेटा कलेक्ट कर लेते हैं इसके ऊपर, क्या मिलेगा मेरे को। तो मैं बोल सकता हूं for for positive half cycle, for positive half cycle, for positive half cycle D1 क्या हो जाएगा, diode D1, okay, diode D1 act as act as forward bias and diode D2 become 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 reverse bias, हाँ या ना, बराबर। भाई D1 क्या हो जाएगा, D1 हो जाएगा फॉरवर्ड और D2 क्या हो जाएगा, रिवर्स्ड। तो current will flow, then the current, then the current will flow, flow through, flow current, then the current will flow through, है ना, करंट किससे फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा थ्रू D1, हाँ या ना, through D1, and the path will be, path कैसा होगा, पाथ होगा तुम्हारा A P Q R C, this is the path. Okay, मैंने यहां पे लिख दिया तुमको समझ में आने के लिए, यहां पे ये वाला पाथ फॉलो करेगा। ओके, अब मान लो कि भाई नेगेटिव साइकिल है, तो नेगेटिव साइकिल है तो this become a reverse bias and this become a forward bias. तो हम लोग लिख सकते हैं यहां पे for next negative cycle, for next half negative cycle, half negative cycle, negative cycle क्या होगा भाई, D1, D1 behaves as, behaves as, D1 behaves as, क्या बिहेव करेगा, रिवर्स या फॉरवर्ड, फटाक से बताओ भाई। D1 क्या बिहेव करेगा, D1 behave करेगा reversed, behaves as reversed and D2 become, अब D2 क्या हो जाएगा, बिकम फॉरवर्ड, है ना भाई। D2 क्या हो जाएगा, D2 तुम्हारा फॉरवर्ड हो जाएगा। अब D2 अगर फॉरवर्ड हो गया तो जाहिर सी बात है कि भाई यहां से करंट फ्लो होगा, हाँ या ना, तो therefore, therefore the current, current will flow, will flow through, the current will flow through, the current will flow through, current कैसे फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा, कैसे फ्लो होगा भाई, D2 से, यस और no, current flow through the D2 diode, और उसका पाथ क्या होगा, what will be the path, that is B P Q R C, this is the path of the current. Okay, this is the path of the current. अब यहां पे मेरे को भाई हर साइकिल के लिए पॉजिटिव के लिए भी मिलेगा और नेगेटिव के लिए भी मिलेगा, तो इसलिए इसको बोलते हैं full wave rectifier. Okay, so हम लोग बोल सकते हैं here, here we get the output, here we get the output for every cycle, for every cycle, that is positive as well as negative.
So it is called as full wave, so it is called as full wave rectifier. Clear? बात समझ में आ रही है, yes और no? Okay, so these are the basic discussion about full wave rectifier. ये तुम्हारा बेसिक डिस्कशन है अबाउट फुल वेव रेक्टिफायर कि भाई कैसे फुल वेव रेक्टिफायर काम करता है। ओके, क्लियर, हाँ या ना? ओके, अब मान लो कि एग्जाम में आता है, तो देखो एग्जाम में अगर आ रहा है और मान लो तीन मार्क्स के लिए आ रहा है कि भाई एक्सप्लेन करो कि what is half wave rectifier, full wave rectifier, तो वहां पे तुमको ये चीज तो बतानी बतानी है, बट साथ में उसका कंस्ट्रक्शन भी बताना पड़ेगा कि भाई तुमने कैसे बनाया। जैसे मान लो कि तुमने हाफ वेव बनाया, तो हाफ वेव में क्या लिया तुमने, सिंगल डायोड लिया, सिंगल डायोड को ट्रांसफार्मर से कनेक्ट किया, ट्रांसफार्मर एसी से कनेक्ट है, फिर डायोड के बाद तुमने लो, लोड रेजिस्टेंस लगाया, ये सारी चीजें तुमको बतानी पड़ेगी। ओके, उसके लिए तुमको क्या करना पड़ेगा, एक बार टेक्स्ट बुक जरूर रीड करना पड़ेगा, क्योंकि टेक्स्ट बुक में बेहतरीन तरीके से गिवन है ये चीज। ओके, क्लियर एवरीवन? उसके बाद तुम उसका वर्किंग बता ही सकते हो, वर्किंग हम लोग ने लिख के दे दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और तुमको समझ भी गया तो तुम अपने ओन वर्ड में भी लिखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस याद रखना कि भाई सर्किट डायग्राम अच्छे से बनाना है, उसका आ, बोलते हैं ना आउटपुट और इनपुट ग्राफ अच्छे से बनाना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यहां पे तुम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर दोगे कोई प्रॉब्लम नहीं। यहां पे अगर तुम्हारा सारा चीज परफेक्ट है तो एग्जामिनर यहीं पे तुमको एक मार्क्स दे देता है। ओके, इसका मार्क्स है, यहां पे सर्किट डायग्राम का बहुत मार्क्स होता है, याद रखना इस चैप्टर में। क्लियर, समझ में आ गया हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर, यस और नो? ओके, क्यों हाफ वेव बोलते हैं, क्यों फुल वेव बोलते हैं। अब अगर हम लोग देखने जाए तो कहां हम इस्तेमाल करते हैं भाई, मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोग फुल वेव रेक्टिफायर इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जो फुल वेव रेक्टिफायर उसका जो एफिशिएंसी है वो हाफ वेव से ऑलमोस्ट डबल है। ओके, क्योंकि जाहिर सी बात है भाई हर साइकिल में तुमको क्या मिलेगा, आउटपुट मिलेगा, तो उसकी जो एफिशिएंसी होगी वो ऑलमोस्ट डबल होगी, तो हम लोग ज्यादा करके यूज करते हैं क्या, फुल वेव रेक्टिफायर। क्लियर, समझ में आया एवरीवन, पक्का? चलो next is ripple factor. Okay, जैसे कि मैंने तुमको बताया था कि भाई यहां पे एसी से डीसी तो कन्वर्ट हो जा रहा है, बट वो एसी से जब डीसी कन्वर्ट हो जा रहा है तो वहां पे रिपल फैक्टर अभी भी है, मतलब वो जो फ्लक्चुएटिंग करंट है ना वो अभी भी है। अगर हम देखने जाए इसके ग्राफ में तो इसके ग्राफ में हमको दिखेगा कि भाई भले ये एसी से डीसी हो चुका है, ओके, ये अल्टरनेटिंग करंट है, ये अपना डायरेक्शन चेंज कर रहा है, ये अपना डायरेक्शन चेंज नहीं कर रहा है, बट इसका जो वैल्यू है वो अभी भी अल्टरनेटिंग है। भाई देखो यहां से जीरो से चालू हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, फिर डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, फिर जीरो हो रहा है, फिर इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, मतलब यहां पे जो वैल्यू है again this value is fluctuating. तो यहां पे हम लोग क्या डिफाइन करते हैं, हम लोग डिफाइन करते हैं एक ripple factor. What is this ripple factor? अगर जनरली हम लोग देखने जाए तो रिपल फैक्टर का डेफिनेशन क्या होता है, एक मिनट, ओके, जनरली अगर हम लोग देखने जाए तो what is the definition of ripple factor?
सो रिपल फैक्टर को हम लोग डिफाइन करते हैं as a ratio of, as a ratio of RMS value of AC component divide by your DC component. मतलब RMS value of AC component, AC component, component मतलब वो वोल्टेज भी हो सकता है, वो करंट भी हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है कि वो सिर्फ वोल्टेज के लिए डिफाइंड है या करंट के लिए डिफाइंड है, to the value of DC component. Okay, to the RMS value of AC component divide by to the value of DC component. Okay, अब देखो जितना ज्यादा डीसी कंपोनेंट होगा, मतलब यहां पे अगर हम देखने जाए ग्राफ के थ्रू अगर हम समझना चाहें तो ग्राफ के थ्रू हम क्या समझ सकते हैं, मान लो कि ये तुम्हारा फ्लक्चुएटिंग वैल्यू है। ओके, तो ये जो पार्ट है ना ये, ओके, ये जो, ये जो तुमको वैल्यू ऊपर नीचे दिख रही है ना, ये, ये, ये तुम्हारा रिपल है, ये तुम्हारा रिपल वोल्टेज है, इसको हम लोग रिपल वोल्टेज बोलते हैं। यहाँ पे तुम्हारा देखो रिपल हो रहा है, ओके, रिपल मतलब वेव फॉर्मेशन हो रहा है, ये है डीसी, ये है डीसी, बट यहाँ पे तुम देखोगे तो वेव फॉर्मेशन हो रहा है। क्या हो रहा है, वेव फॉर्मेशन। मतलब अगर हम लोग अप्रोक्सीमेटली पकड़ने जाएं तो अप्रोक्सीमेटली इसका एक सेंटर वैल्यू रहेगा, बराबर, अप्रोक्सीमेटली इसका एक सेंटर वैल्यू रहेगा, and that centre value is your called as your DC component. इसको हम लोग डीसी कंपोनेंट बोलते हैं, बराबर। तो ये अगर हम ध्यान दें तो जितना, जितना बड़ा डीसी कंपोनेंट होगा, मतलब जितना एग्जैक्ट डीसी कंपोनेंट होगा, रिपल्शन उतना छोटा होगा, मतलब रिपल फैक्टर उतना छोटा होगा, यस और नो। अगर हम लोग देखने जाएं ये है और ये है, किसके अंदर रिपल फैक्टर ज्यादा है भाई, बट ऑब्वियस है इसके अंदर रिपल फैक्टर ज्यादा है क्योंकि इसका रिपल्शन वोल्टेज ज्यादा है। देखो ओके, इसके पास हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज बहुत ज्यादा है, तो इसके अंदर रिपल्शन बहुत ज्यादा है, रिपल्शन बहुत, रिपल्शन मतलब रिपल्स, ओके, रिपल्स बहुत ज्यादा है, तो रिपल्स बहुत ज्यादा है तो भाई इसका जो फ्लक्चुएशन होगा वो ज्यादा होगा। तो जितना स्ट्रांग तुम्हारा डीसी कंपोनेंट रहेगा, जितना बड़ा तुम्हारा डीसी कंपोनेंट रहेगा, उतना रिपल फैक्टर कम रहेगा। ओके, क्लियर। और जितना तुम बोलो कि भाई डीसी मेरा स्ट्रांग नहीं है, डीसी मेरा वीक है, उतना तुमको उतना बड़ा रिपल फैक्टर मिलेगा। तो अपना काम होता है भाई रिपल्स को अपने को क्या करना है, कम करना है। और वो रिपल्स को कम करने के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं हम लोग, रिपल्स को कम करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं that is called as filter circuit. Okay, क्या करते हैं हम लोग, रिपल्स को अगर मेरे को कम करना है तो मैं क्या यूज करता हूं, मैं यूज करता हूं फिल्टर सर्किट। यहां पे अगर हम लोग डिफाइन करना चाहें तो हम लोग डिफाइन कर सकते हैं भाई what is ripple factor, तुम डिफाइन कर सकते हो, that is it is a ratio of RMS value of AC component to the value of DC component. Okay, हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे, it is a ratio of RMS value of AC component to the value of DC component. और इसका कोई यूनिट तो होगा नहीं because it is a ratio of same quantity, हाँ है ना, बस एक एसी है और एक डीसी है, तो इसका कोई यूनिट बनता नहीं है। क्लियर बात समझ आ रही है?
अगर मेरे को रिपल फैक्टर कम करना है तो हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, हम लोग इस्तेमाल करते हैं फिल्टर सर्किट। ओके, अब ये बहुत छोटी सी चीज है बट बहुत काम आती है filter circuit. Okay, generally filter circuit होता क्या है, तो यहाँ पे देखो भाई, यहाँ पे तुमने एक एसी सप्लाई लगाया हुआ है। अब तुम यहाँ पे एसी सप्लाई लगाए हो, तुमने उसको पास कराया कहां से, रेक्टिफायर से। अब रेक्टिफायर का काम क्या था, रेक्टिफायर का काम था भाई एसी से उसको डीसी बना देना। मतलब अगर हम लोग ग्राफ के थ्रू समझना चाहें तो हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पे हमको जो वेव मिल रहा था वो ऐसा मिल रहा था, बट जैसे हमने रेक्टिफायर लगाया तो रेक्टिफायर लगाने के बाद जो रेक्टिफायर का आउटपुट आया वो ऐसा आ गया, बराबर। भाई जो अल्टरनेटिंग था वो डायरेक्ट बन गया, डायरेक्ट बन गया मतलब it is not changing its direction, वो डायरेक्शन चेंज नहीं कर रहा, वो डायरेक्ट करंट है। बट यहाँ पे जो वैल्यूज है वो अभी भी फ्लक्चुएटिंग है। तो वो फ्लक्चुएटिंग वैल्यू हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पे लगाते हैं कैपेसिटर, और उस कैपेसिटर के पैरेलल लगाते हैं क्या, उस कैपेसिटर के पैरेलल लगाते हैं हम लोग एक लोड रेजिस्टेंस। ओके, पैरेलल क्यों लगाते हैं, because इसके अक्रॉस जो भी वोल्टेज चेंज होगा वो सेम वोल्टेज इसके अक्रॉस भी चेंज होगा। हमको पता है कि भाई जो पैरेलल कनेक्शन होता है, पैरेलल कनेक्शन में जो वोल्टेज होता है वो दोनों में बराबर होता है, यस और नो। तो जो भी वोल्टेज इसके अक्रॉस चेंज होगा वही वोल्टेज इसके अक्रॉस भी चेंज होगा। ओके, अब कहानी कैसे है, कैसे काम करता है यहाँ पे देखो। ओके, तो जैसे ही हम लोग ने करंट को या फिर वोल्टेज को रेक्टिफायर से पास करा दिया तो वो एसी से डीसी कन्वर्ट हो गया। ओके, मतलब after using the rectifier, using rectifier मैं बोल सकता हूं कि भाई AC is converted into DC। हाँ है ना, हमारा जो एसी है वो डीसी में कन्वर्ट हो चुका है, बट अभी भी ये फ्लक्चुएट हो रहा है, अभी भी क्या हो रहा है, फ्लक्चुएट हो रहा है। ये चीज का ध्यान देना, मतलब जो वैल्यू है वो कांस्टेंट वैल्यू नहीं है, वो फ्लक्चुएटिंग वैल्यू है। क्या है, फ्लक्चुएटिंग वैल्यू। तो हमने क्या लगाया, यहाँ पे लगा दिया एक कैपेसिटर। हमने क्या लगा दिया, यहाँ पे लगा दिया एक कैपेसिटर। अब देखो कैपेसिटर का काम क्या है भाई, कैपेसिटर का काम है कि जब कभी भी मैं चार्ज कैपेसिटर को दूं तो कैपेसिटर के अंदर वो चार्ज स्टोर हो जाए, और जब कभी भी मेरे को रिक्वायरमेंट हो उस चार्ज का तो कैपेसिटर वो चार्ज मेरे को एक साथ दे दे, यस और नो। ओके, तो वही कहानी है यहाँ पे, यहाँ पे कहानी वही है। इसको भी हम लोग ग्राफ से समझने की कोशिश करते हैं। मान लो ग्राफ क्या बोलता है कि मान लो अब वैल्यूज इंक्रीज हो रही है, देखो वैल्यूज क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो during this increase value, during this increase value मतलब करंट का वैल्यू इंक्रीज हो रहा है। जब करंट का वैल्यू इंक्रीज हो रहा है तो भाई यहां से चार्ज फ्लो होगा किसके अंदर, कैपेसिटर के अंदर, और एज वेल एज किसके पास जाएगा, लोड रेजिस्टेंस के पास जाएगा। मतलब यहां पे कुछ अमाउंट ऑफ चार्ज इसके अंदर स्टोर होगा और कुछ amount of charge load resistance के पास जाएगा। मतलब मान लो पंखा, एग्जांपल एक फैन है, तो फैन चल रहा है, फैन क्या हो रहा है, घूम रहा है, तो यहां पे जो करंट आ रहा है यहां से वो दो काम करेगा। वो क्या करेगा, वो इस कैपेसिटर को भी चार्ज करेगा और साथ में इस लोड रेजिस्टेंस को भी चलाएगा, मतलब फैन को चलाएगा।
अब जैसे ही इसका पिक वैल्यू आ जाएगा, जैसे इसका पिक वैल्यू हो जाएगा, ओके, अब वैल्यू क्या होना चालू होगा, डिक्रीज होना चालू होगा। अब जैसे ही वैल्यू डिक्रीज होना चालू होगा तो भाई जो फैन है उसका स्पीड कम होना चालू होगा। जब फैन का स्पीड कम होना चालू होगा क्योंकि उसके पास करंट कम पहुंच रहा है, तो उस टाइम पे कैपेसिटर क्या बोलेगा, कैपेसिटर बोलेगा कि भाई तू अपना स्पीड कम मत कर, मेरे पास चार्ज स्टोर्ड है, वो चार्ज मैं तेरे तक पहुंचाता हूं, यस और नो। तो वो क्या करेगा, जो एनर्जी इसके अंदर स्टोर है, जो करंट इसके अंदर स्टोर है, जो इलेक्ट्रिसिटी इसके अंदर स्टोर है, वो इलेक्ट्रिसिटी वो यहां से लोड रेजिस्टेंस को देना चालू करेगा। इसलिए तुम देखो भाई यहां से ना जो वेव है वो डायरेक्टली नीचे ना जाके वो डायरेक्टली यहां पे जाएगा। बात समझ आ रहा है भाई, वो डायरेक्टली नीचे ना जाके डायरेक्टली यहां पे जाएगा। मतलब during, during negative cycle, during negative cycle यहां पे अगर हम लोग देखेंगे तो लोड रेजिस्टेंस बंद नहीं पड़ेगा, not during negative cycle, during decreasing, okay, during decreasing value, ये डिक्रीज हो रहा है ना, यहाँ पे वैल्यू डिक्रीज हो रहा है, बट जब ये डिक्रीज हो रहा है तो लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस कोई भी डिक्रीज हमको देखने नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो कैपेसिटर के अंदर जो एनर्जी स्टोर्ड है वो एनर्जी वो यहां पे पास करेगा, बराबर, और लोड रेजिस्टेंस चलता रहेगा, लोड रेजिस्टेंस चलता रहेगा। अगेन अब यहां पे अगर हम देखेंगे वैल्यू क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अब जैसे ही कैपेसिटर का चार्ज कम होना चालू होगा, जैसे ही कैपेसिटर का चार्ज कम होना चालू हो जाएगा, तब तक क्या होगा, तब तक यहां से वैल्यू इंक्रीज होना चालू हो जाएगा, तब तक यहां से वैल्यू इंक्रीज होना चालू हो जाएगा, करंट का जो फ्लक्चुएटिंग करंट था उसका वैल्यू इंक्रीज होना चालू हो जाएगा। मतलब यहां पे क्या होगा, यहां से जो चार्ज आ रहा था अब वो बढ़ना चालू हो जाएगा। अब जब वो बढ़ना चालू हो जाएगा तो वापस वो कैपेसिटर को चार्ज देना चालू हो जाएगा और साथ में लोड रेजिस्टेंस देना चालू, लोड रेजिस्टेंस को चार्ज देना चालू करेगा, पंखा को घुमाना चालू करेगा। अब वापस सेम तरीका भाई, पीक वैल्यू आ जाएगा, जैसे ही पीक वैल्यू आएगा हम वापस करंट डिक्रीज होना चालू होगा, तो जो कैपेसिटर में चार्ज स्टोर था वो लोड रेजिस्टेंस के पास जाना चालू करेगा। इसका मतलब यह है कि यहां पे लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो भी पोटेंशियल रहेगा वो लगभग, वो लगभग कांस्टेंट रहेगा। ओके, एग्जैक्टली कांस्टेंट नहीं रहेगा, उसके अंदर भी थोड़ा सा रिपल्शन रहेगा, जैसा मैंने तुमको बताया था ब्लॉक डायग्राम जब मैंने बनाया था तो उस टाइम पे ही मैंने तुमको बताया था कि भाई यहां पे अगर हम देखेंगे तो जब मैं फिल्टर से पास कराऊंगा तो भी मेरे को एकदम एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलेगा, वहां पे भी थोड़ा बहुत रिपल्शन रहेगा। और उस रिपल्शन को कम करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं वोल्टेज रेगुलेटर। जब हम वोल्टेज रेगुलेटर यूज करेंगे तब जाके मेरे को जो वैल्यू है वो ऑलमोस्ट स्टेडी वैल्यू मिलेगा। वहां पे भी तुमको एग्जैक्टली स्टेडी वैल्यू नहीं मिलता, हाँ, बट बोल सकते हैं कि हम लोग वहां पे हमको स्टेडी वैल्यू मिल जाता है, अच्छा खासा स्टेडी वैल्यू मिल जाता है। ओके, क्लियर, समझ में आ गया कि भाई कैसे काम करता है फिल्टर सर्किट प्रॉपर तरीके से, हाँ या ना? ओके, कि मतलब जब वैल्यू इंक्रीज होता चालू, जब वैल्यू इंक्रीज होता रहेगा तो वो कैपेसिटर में भी चार्ज होता रहेगा और as well as load resistance को भी देता रहेगा, हाँ या ना। और जैसी वैल्यू नेगेटिव आ जाएगा, नेगेटिव मतलब सॉरी डिक्रीजिंग आ जाएगा, जैसी वो डिक्रीज होना चालू करेगा तो भाई करंट यहां से तो कम हो गया, यहां से तो डिक्रीज हो गया, बट यहां पे जो कैपेसिटर है वो कैपेसिटर अपने अंदर जो एनर्जी स्टोर किया है उसको आगे पास करना चालू करेगा, तो लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो थोड़ा सा मेंटेन रहेगा। क्लियर? इसलिए हम लोग फिल्टर सर्किट इस्तेमाल करते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का?
समझ में आया भाई फिल्टर सर्किट क्या होता है, हाफ वेव रेक्टिफायर क्या होता है, फुल वेव रेक्टिफायर क्या होता है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में वी विल डिस्कस कि भाई व्हाट इज जेनर डायोड, कैसे जेनर डायोड के प्रिंसिपल पे वोल्टेज रेगुलेटर बनता है, फिर what is your photo diode, what is your solar cell, what is your LED, ये सारा चीज मतलब बहुत सारे कंपोनेंट है इसके अंदर, और एक ना एक तो आता ही है 3 से 4 मार्क के लिए। राइट अ शॉर्ट नोट, फिर explain the working and principle, explain the construction, okay, advantages disadvantages, कुछ ना कुछ तो क्वेश्चन, एक बड़ा क्वेश्चन इस चैप्टर में से बनता ही बनता है, याद रखना। ओके, तो प्रॉपर तरीके से, और इसमें यह है कि भाई आ, कोई डेरिवेशन नहीं है, कोई कोई तरह का बोलते हैं ना कॉम्प्लिकेशन नहीं है, सिंपल थियरी है, उसका बेसिक प्रिंसिपल पढ़ लो, वर्किंग पढ़ लो, कंस्ट्रक्शन पढ़ लो, एडवांटेजेस पढ़ लो, डिसएडवांटेजेस पढ़ लो, उसका सर्किट डायग्राम पढ़ लो, काम खत्म, पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा तुम्हारा। ओके, क्लियर, बात समझ में आ गई? चलो, सो, अगर यहां तक वीडियो देख लिया है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना और बेल आइकन दबा देना, क्योंकि जैसे ही अगर वीडियो अपलोड हो तुम तक वो नोटिफिकेशन पहुंच जाए, और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर देना। ओके, समझा सबको? बढ़िया। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much everyone.